Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question no. 3। तो ध्यान दीजिएगा, find six rational numbers between three and four। हमें निकालना है थ्री और फोर के बीच में सिक्स रेशनल नंबर्स। तो यहाँ पर जो मेथड हम यूज करेंगे उस मेथड का नाम है एलसीएम मेथड। ओके, तो इसमें क्या करते हैं हम, देखिए एलसीएम मेथड ऐसा मेथड है जिससे कि आप किसी भी दो नंबर्स के बीच में चाहे जितना आप रेशनल नंबर निकालना चाहो आप निकाल सकते हो। तो इसको समझ लीजिए। तो यहां पर थ्री और फोर के बीच में आपको निकालना है सिक्स रेशनल नंबर्स। तो वी हैव थ्री और फोर, तो थ्री यहां लिख दीजिए और फोर थोड़ा सा गैप लेकर के यहां लिख दीजिए। हमें थ्री और फोर के बीच में निकालना है सिक्स रेशनल नंबर्स। तो देखिए सबसे पहले चेक करिए कि थ्री और फोर जो नंबर यहाँ पर दिया हुआ है उसका डिनोमिनेटर इक्वल है कि नहीं। तो यहाँ पर बिल्कुल इक्वल है डिनोमिनेटर, क्योंकि हम इसके नीचे जो है अपान वन अपान वन लिख सकते हैं। तो दोनों का जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, इक्वल है। उसके बाद बस अब देखना होता है कि न्यूमरेटर में कितना डिफरेंस है, मतलब कि न्यूमरेटर के बीच में, न्यूमरेटर में जो इंटीजर्स दिया हुआ है उन इंटीजर्स के बीच में कितने नंबर ऑफ इंटीजर्स आएंगे। तो थ्री और फोर के बीच में कितने इंटीजर्स हैं, जीरो इंटीजर्स हैं। तो कहने का मतलब कि फोर माइनस थ्री करेंगे तो क्या मिलेगा, वन मिलेगा, जो कि वन मिलेगा। यदि डिफरेंस वन आता है फोर और थ्री के बीच में तो हम क्या करते हैं, यहां पूछा है सिक्स रेशनल नंबर्स निकालना है ना, तो क्या करना है कि सिक्स में एक ऐड कर दीजिए, सेवन आएगा और सेवन से मल्टीप्लाई कर लीजिए यहां पर और यहां पर। लेकिन मैं आप सोच रहे हो कि क्यों करेंगे, मतलब सिक्स प्लस वन करके मल्टीप्लाई, मैं आपको बता रहा हूं। आपको यहां पर किसी ना किसी नंबर से मल्टीप्लाई तो करना ही पड़ेगा। यदि आप यहां पर थ्री और फोर में डिफरेंस बढ़ाना चाहते हैं तो मतलब कि थ्री में किसी नंबर ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और वन में भी किसी नंबर ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इसमें भी करना पड़ेगा और इसमें भी करना पड़ेगा। तो फाइनली कोई नंबर ये बन जाएगा, लेकिन जो भी ये बनेगा फ्रैक्शन वो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनेगा थ्री बाई वन का, है कि नहीं। न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में किसी एक फिक्स नंबर से मल्टीप्लाई जब करते हैं आप तो ये एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनता है। तो जब भी वो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनेगा उनके बीच में न्यूमरेटर के बीच में डिफरेंस आ जाएगा, मतलब डिफरेंस बढ़ता जाएगा जैसे जैसे मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे कि आप थ्री में यदि टू से मल्टीप्लाई करते हैं और वन में भी करते हैं टू से, और यहाँ पर भी फोर इंटू टू करते हैं और वन इंटू टू करते हैं तो क्या मिलेगा, ध्यान दीजिए। थ्री इंटू टू करेंगे तो मिलेगा सिक्स, सिक्स अपन टू हो जाएगा और यहाँ मिलेगा एट अपन टू, है कि नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर दोनों का इक्वल है, न्यूमरेटर में डिफरेंस आ गया है, मतलब सिक्स और एट के बीच में एक सेवन नंबर आ जाएगा, सिक्स सेवन एट होता है ना। तो सेवन के नीचे बस टू रख दीजिए, मतलब कि एट बाई टू और सिक्स बाई टू का जो कॉमन डिनोमिनेटर टू है उसको भी सेवन के नीचे रख दीजिए, तो आपको ये नंबर मिलेगा सेवन बाई टू। यह नंबर सिक्स बाई टू और एट बाई टू के बीच में आ गया एक नंबर में।
तो ऐसे करके आपने एक फाइंड कर लिया। तो एक तो फाइंड करना नहीं आपको ना, आपको फाइंड करना है सिक्स रेशनल नंबर्स। तो अब मान लीजिए कि हमने किया था टू से यहाँ पर, तो इतना आ गया, मतलब एक नंबर आ रहा था, ठीक है। अब आपको मैं इरेज करके दिखाता हूँ। यदि आप मान लीजिए कि करते हैं थ्री से तो क्या मिलेगा, three into three, one into three करना पड़ेगा यहाँ पर, और यहाँ भी करना पड़ेगा four into three upon one into sorry one into three. मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी लास्ट में सॉल्व करेंगे, लेकिन अभी समझा रहा हूँ यहाँ पर, तो समझ लीजिए कि कैसे करना होता है, समझ लेना अच्छा रहेगा, ठीक है। तो थ्री थ्री नाइन, यहाँ पे आ जाएगा नाइन अपान थ्री वन जा थ्री, और फोर थ्री ट्वेल्व अपान थ्री वन जा थ्री। अब यहाँ पे जो नंबर आए हैं ना, ये एक्चुअली थ्री बाई वन के क्या है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। मतलब थ्री बाई वन में मल्टीप्लाई किया हमने थ्री से दोनों में, तो ये नाइन बाई थ्री क्या है, इक्विवेलेंट है थ्री बाई वन के, मतलब थ्री के बराबर ही है एक्चुअली ये नाइन बाई थ्री, और फोर के बराबर है ट्वेल्व अपन थ्री, क्योंकि कटाएंगे तो आपको फोर ही मिलेगा, ठीक है। तो बस हम ऐसा कर रहे हैं इसलिए क्योंकि हमें इसके बीच में रेशनल नंबर फाइंड करना है। तो ना अब देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल हो गया, और न्यूमरेटर में नाइन और ट्वेल्व में डिफरेंस है वो बढ़ गया है। मतलब नाइन के बाद क्या आता है, टेन आता है, उसके बाद क्या आता है, नाइन के बाद टेन, फिर उसके बाद इलेवन, उसके बाद ट्वेल्व आता है। तो दो हमें नंबर मिल गए टेन और इलेवन। इनके नीचे कॉमन जो इन दोनों का डिनोमिनेटर है वो रख दीजिए, टेन अपन थ्री और इलेवन अपन थ्री। तो ये जो दो नंबर मिल गए टेन अपन थ्री और इलेवन अपन थ्री, ये हमें दो रेशनल नंबर मिल चुके हैं किसके बीच में, नाइन अपन थ्री और ट्वेल्व अपन थ्री के बीच में। और ये नाइन अपन थ्री और कुछ नहीं है बल्कि थ्री है ये, और ये आपका क्या है, फोर है। मतलब कि थ्री और फोर के बीच में आपने दो निकाल लिया। तो हमें तो निकालना है सिक्स, इसका मतलब कि हमने पहली बार दो से मल्टीप्लाई किया था तो एक मिला था, तीन से मल्टीप्लाई किए तो दो मिला, चार से करेंगे तो तीन मिलेगा। तो ऐसे करके आप चेक करेंगे, आप पाएंगे कि एक ही वैल्यू जब आप सेवन लेंगे, सेवन, तभी आपको सिक्स रेशनल नंबर मिलेंगे। तो हम डायरेक्टली क्यों ना सेवन से कर दें, तो कैसे पता चलेगा कि सेवन से ही करना है। तो एक चीज़ तो ये है कि आप जो है ऐसे मैनुअली जो है मल्टीप्लाई कर करके पता कर लेंगे कि किससे मल्टीप्लाई करना है। और यदि आपको ये नहीं करना मैनुअली तो एक मेथड समझिए। न्यूमरेटर में यदि डिफरेंस वन होगा, मतलब फोर माइनस थ्री करने पर यदि वन आता है, यहाँ पे आएगा बिल्कुल, फोर माइनस थ्री करेंगे तो क्या आएगा, वन आएगा। यदि वन आ गया तो बस समझ लीजिए कि सिक्स रेशनल नंबर पूछा है ना, तो सिक्स में एक ऐड करके जो मिलेगा नंबर ना, उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इन सभी में। मतलब कि यहाँ पर ए मिल जाएगा, हियर आप लिख सकते हैं कि हियर ए बराबर मिलेगा सिक्स प्लस वन, क्योंकि सिक्स रेशनल नंबर निकालना है आपको और उसमें एक ऐड कर दीजिए, मतलब मिलेगा सेवन। मतलब सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इन दो नंबर में, तो मल्टीप्लाई करने मिलेगा आपको three into seven upon one into seven, और यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा four into seven upon one into seven. तो क्या मिल जाएगा ये नंबर, तो फाइनली ये नंबर मिलेगा थ्री सेवन twenty one, twenty one upon seven, और यहाँ मिल जाएगा four seven twenty eight upon seven. अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम ए को सोच रहे हैं कि इरेज कर दें क्योंकि ये अच्छा नहीं दिख रहा। तो हमारे पास पहले पहले नंबर क्या था, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि थ्री अपान वन और फोर अपान वन। अब हमने क्या बना लिया, ट्वेंटी वन अपान सेवन और ट्वेंटी एट अपान सेवन। इसका मतलब यहाँ पर जो थ्री अपान वन को मैंने चेंज किया ट्वेंटी वन अपान सेवन में, तो ये एक्चुअली क्या हुआ है, यहाँ पर बस ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में चेंज हो चुका है, लेकिन ये ट्वेंटी वन अपान सेवन जो है वो बराबर ही है थ्री अपान वन के, इक्वल है दोनों। कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पर ये दोनों अलग अलग है, ऐसा नहीं है। फोर अपान वन जो है इक्वल है ट्वेंटी एट अपान सेवन के, क्योंकि सेवन से कटेगा ये तो क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। तो अब यहाँ पर लेकिन ऐसा कन्वर्ट करने हम क्यों किए कन्वर्ट, ऐसा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में क्यों कन्वर्ट किए, इसलिए किए क्योंकि यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर तो सेम है लेकिन न्यूमरेटर में डिफरेंस आ गया है, और इसमें जो न्यूमरेटर में जो डिफरेंस है इससे क्या हुआ है कि इन दोनों न्यूमरेटर्स के बीच में नंबर ऑफ इंटीजर्स बढ़ चुके हैं, और इस कारण से आप फाइंड कर सकते हैं इन दो नंबर्स के बीच में कई सारे रेशनल नंबर्स। तो यहाँ पर देखते हैं कि कितने रेशनल नंबर्स बीच में हैं। तो 21 के आगे कौन सा मिलेगा हमें, 22 अपान सेवन मिलेगा। उसके आगे कौन सा मिलेगा, 23 अपान सेवन मिलेगा। उसके बाद 24 अपान सेवन मिलेगा। उसके बाद 25 अपान सेवन मिलेगा। उसके बाद 26 अपान सेवन मिलेगा। उसके बाद 27 अपान सेवन मिलेगा। तो कितने मिल गए, देखिए one two three four five six. तो हमें सिक्स रेशनल नंबर मिल गए इन दो नंबर्स के बीच में। और ये ट्वेंटी वन अपान सेवन क्या है, ये थ्री ही तो है, क्योंकि सेवन से कटेगा तो क्या मिलेगा, सेवन हो जाए सेवन और सेवन थ्री जाए ट्वेंटी वन, तो मतलब कि थ्री मिल गया। थ्री से बड़ा नंबर ये है, मतलब थ्री से आगे, तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, ऐसे दिखा सकते हैं कि थ्री इज लेस देन और twenty two by seven and twenty two by seven is less than twenty three upon seven and twenty three upon seven is less than twenty four upon seven and twenty four upon seven is less than twenty five upon seven and twenty five upon seven is less than twenty six upon seven and finally इतना हो जाएगा, फिर लेस देन यहाँ पर कटा लीजिए सेवन सेवन और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, मीन्स आएगा यहाँ फोर। तो थ्री और फोर के बीच में आपको मिल चुके हैं ये सिक्स रेशनल नंबर्स। देखिए यही तरीका है आपको फाइंड करने का, चाहे जितना आप निकालना चाहते हैं, बस क्या करिए किसी एक इंटीजर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जितने ही नंबर ऑफ ये जो इंटीजर का ये अमाउंट है, सेवन यहाँ पे मल्टीप्लाई किया ना आपको, सेवन से मल्टीप्लाई किया आपने तो इनके बीच में मिल गया six number of rational numbers आसानी से। वैसे आप यदि एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कुछ ये, ये मिल जाएगा आपको सेवन नंबर्स, ठीक है। यदि आप टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, थ्री और फोर के बीच में मिल जाएंगे आपको, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन रेशनल नंबर्स। वैसे यदि हंड्रेड से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिल जाएंगे, नाइन्टी नाइन रेशनल नंबर मिल जाएंगे थ्री और फोर के बीच में। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, यदि मान लीजिए ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ मैंने सेवन से किया था ना, अब ट्वेंटी से मान लीजिए करते हैं, तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, तो थ्री इंटू मिलेगा ट्वेंटी अपान वन इंटू करना पड़ेगा ट्वेंटी, और ये जो फोर में है इसमें कर लीजिए, तो four into twenty upon one into twenty क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा थ्री टू जा सिक्सटी, सॉरी यहाँ मिल जाएगा थर्टी सिक्सटी अपान ये हो जाएगा ट्वेंटी और यहाँ मिल जाएगा फोर टू जा एट एट्टी अपान ट्वेंटी। अब आप देख सकते हैं कि सिक्सटी यहाँ पर डिनोमिनेटर जो है इक्वल है, लेकिन सिक्सटी और एट्टी के बीच में डिफरेंस बढ़ गया है। इसका मतलब कि सिक्सटी के आगे जो है बढ़ाते जाइए आप, sixty one, sixty two, sixty three, sixty four, sixty five, sixty seven ऐसे जाएंगे आप एट्टी सेवेंटी नाइन तक। तो इतने जो है नाइनटीन नंबर्स आपको मिल जाएंगे, नाइनटीन rational numbers फाइंड कर सकते हैं इसके बीच में। तो आप देख सकते हैं कि ये तरीका कैसे काम करता है और कैसे आप फाइंड कर सकते हैं। ओके, तो मैं सोचता हूँ कि आप समझ चुके होंगे इस मेथड को अच्छे से। यदि आपको अच्छा लगा ये मेथड तो बिल्कुल लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ लिखिए। Thank you so much for watching. आप लोगों का ही कमेंट से हमारा मतलब समझिए कि खर्चा चलता है actually. <laughs> Thank you so much, bye.